हाँ तो बेटा देखो अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि Working Capital क्या होता है। फिक्स कैपिटल तो आप लोगों ने देखा, अब Working Capital भी देख लो भाई क्या होता है। तो Working Capital का मतलब होता है, Working Capital means the capital invested in working assets और करंट एसेट। देखो सिंपल सी बात है, जो पैसे फिक्स एसेट पे खर्चे होते हैं, एफ ए मतलब लिख समझ लो शॉर्ट में फिक्स एसेट, जो पैसे बिजनेस में आप लोग फिक्स एसेट पे खर्चे करते हो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, फिक्स कैपिटल। लेकिन आप जो पैसे करंट एसेट पे खर्च करते हो, करंट एसेट वो एसेट जो हमें शॉर्ट टर्म के लिए प्रॉफिट है, ये मार्कर है करंट एसेट है, जो इसकी इंक है वो क्या है, करंट एसेट है। मतलब या फिर जो बिजनेस में आप सामान खरीदते हो दोबारा बेचने के लिए ना, स्टॉक वगैरह, वो सारी क्या है आपकी करंट एसेट है। तो जो पैसा आप करंट एसेट पे खर्चे करते हो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, Working Capital. जो पैसे आप फिक्स एसेट पे खर्चे करोगे उसको हम लोग क्या बोलेंगे, फिक्स कैपिटल। और जो पैसे आपको करंट एसेट पे खर्चे करोगे बिजनेस में उसको हम लोग क्या बोलेंगे, Working Capital. ठीक है, तो वही लिखा है working capital means the capital invested, uh, in working asset और current asset such as cash, stock of goods, <coughs> uh, debtors and short term investment etcetera. ये सारी चीज़ें क्या हैं कि भाई शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट किया आपने, डेटर्स हैं, ये सारी चीज़ें आपकी किस में आएगी, आपके Working Capital में आती है। इतनी बात समझ में आई। Working Capital क्या है, जो करंट एसेट पे खर्च होगी, जो करंट एसेट और जो फिक्स एसेट पे खर्च होगी वो क्या होगी आपकी फिक्स कैपिटल। यहाँ तक क्लियर है? क्लियर है सर। अब देखो, हाँ, the term working capital is use in two senses. देखो Working Capital को दो हिसाब से देखा जाता है, एक है ग्रॉस Working Capital और एक है नेट Working Capital. तो कभी-कभी शॉर्ट क्वेश्चन में ये आपका दो नंबर वाले में पूछ लेता है, एक सेकेंड बस रुकना। हाँ, तो नंबर वन पर है gross working capital. Gross working capital का मतलब क्या है भाई, मान लो ये आपका एक बिजनेस है, क्या है ये आपका एक बिजनेस है। तो बिजनेस में आप शॉप मान लो, आपकी बिजनेस जो है उसमें मतलब आपका जो एक शॉप है, तो आपने एक शॉप ओपन करी, तो वहाँ पे आपकी स्टेशनरी की शॉप है। किस चीज़ की शॉप है, स्टेशनरी की है। तो स्टेशनरी की दुकान में क्या होगा भाई, इरेजर होगा, शार्पनर होगा, पेंसिल होगी, तो स्टॉक होंगे। क्या होगा भाई, दुकान में स्टॉक होंगे, आपने बहुत सारे कॉपी फाइल ये सारी चीज़ें आपकी दुकान में होगी। तो उसमें आपने कुछ सामान पैसे लगाए होंगे, तो मान लो आपकी दुकान में पाँच लाख का सामान है, तो अगर वो फाइव लाख के सामान है तो वो क्या है सारे आपके करंट एसेट है। भाई आपने क्यों खरीदा है, आपने बेचने खरीदा खरीदा है ना, तो जितने भी स्टॉक वाले सामान है ना, तो वो सारी चीज़ें क्या है आपकी ग्रॉस Working Capital. मतलब जितने भी आपके पास सामान है, जो भी आपका स्टॉक है, जो भी आपकी करंट एसेट है, जो भी आपकी करंट एसेट है, वो सारी चीज़ें क्या आपकी ग्रॉस Working Capital है। क्या है, ग्रॉस Working Capital है। ठीक है, दूसरी है net working capital. Net working capital क्या होता है, नेट Working Capital का मतलब होता है भाई देखो इस तरह समझ लो, नेट Working capital N W C लिखा है तो इसका मतलब समझ जाना कि नेट Working Capital है। Net working capital equal to होता है current asset minus current liability. Net working capital equal to होता है current asset minus current liability. यानी कि भाई आपने शॉप ओपन किया है तो जो पाँच लाख रुपए का सामान लगा है तो कुछ पैसे आपने खुद से लगाए हैं करंट एसेट, कुछ पैसे हो सकता है आपने उधार ली हो। करंट लायबिलिटी क्या होती है, जो आपने उधार लेके लगाई होगी, है ना। तो भाई पाँच लाख रुपए खुद से नहीं था तो कुछ पैसे मैंने खुद से लगाए, कुछ पैसे मैंने किसी और से ले लिए। मान लो मैंने तीन लाख रुपए खुद से लगाए थे, करंट एसेट थी, दो लाख रुपये मैंने उधार लेके लगाए जो मुझे वापस करने थे। इसमें से अगर हम लोग वापस करेंगे तो तीन दो पाँच, तीन में से दो गए, कितना बचा, एक लाख। कितना आएगा, नेट Working Capital कितनी है आपकी, तो एक लाख रुपए। तो नेट Working Capital कितनी है, एक लाख रुपए। समझ में आ रही बात कि नहीं आ रही है? तो आपने इस तरह से हम लोग निकालते हैं नेट Working Capital. तो जो भी आपकी करंट नेट वर्क, अगर आपकी ग्रॉस Working Capital पूछेगा तो जितना टोटल आपने करंट एसेट में पैसा लगाया वो क्या आपकी ग्रॉस Working Capital. और नेट Working Capital की बात करेगा तो भाई करंट एसेट से करंट लायबिलिटी को माइनस करने पे जो आपको अमाउंट मिलेगा उसको हम लोग बोलेंगे net working capital. I hope यहाँ तक अच्छे से समझ में आ गया हो। कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन पे, इंस्टाग्राम पे कॉन्टैक्ट कर लेना, ठीक है। अब आगे देखो बेटा, आगे है आपका टाइप्स ऑफ Working Capital. क्या है आपका टाइप्स ऑफ Working Capital? कितने तरह की होती है बेटा? दो तरह की होती है, परमानेंट Working Capital, एक होती है टेम्पोररी Working Capital. उसको भी डिवाइड किया इन लोगों ने, परमानेंट को इनिशियल Working Capital और रेगुलर Working Capital में, टेम्पोररी Working Capital को सीजनल, सीजनल Working Capital और स्पेशल Working Capital में, ठीक है। तो पहले बात करते हैं हम लोग परमानेंट Working Capital की। Working Capital समझ गए कि जो आपको डे टू बिजनेस को ऑपरेट करने में जो पैसा लगता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, Working Capital. भाई बिजनेस चलाने के लिए पैसे लगते हैं, उसको हम लोग बोलते हैं Working Capital. तो नंबर वन पर है परमानेंट। परमानेंट का मतलब देखो, कुछ जब बिजनेस स्टार्ट करते हो तो बिजनेस को स्टार्ट करने में आपको कुछ पैसे हमेशा के लिए फिक्स करने पड़ते हैं। जैसे सपोज मान लो, ऐसे मैंने मान लो एक रेस्टोरेंट ओपन किया, क्या किया, रेस्टोरेंट ओपन किया भाई। तो ओपन जब किया होगा तो वहाँ पर ऐसे ही तो स्टार्ट नहीं हो जाएगा, कुछ पैसे तो मुझे इन्वेस्ट करने पड़ेंगे ना। अगर मैं एक चाय की दुकान भी ओपन करूँगा तो भाई दो चार चेयर चाहिए, है ना, चाय बनाने के लिए सामान चाहिए, है ना, कुछ ना कुछ तो ओपन करना पड़ेगा। तो भाई मैंने रेस्टोरेंट जब ओपन किया तो वहाँ पर मेरा मान लो एक लाख रुपये लगा। जो एक लाख रुपए लगा ना आपका, स्टार्टिंग में बिजनेस को स्टार्ट करने में कुछ पैसे लगते ही लगते हैं, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, परमानेंट Working Capital. यानी कि आपको लगाना ही पड़ेगा भाई, मजबूरी है। तो बस में उसको हम लोग बोलते हैं permanent working capital. Business start करने में कुछ पैसे लगेंगे ही लगेंगे। तो नंबर वन पे क्या, इनिशियल Working Capital, और दूसरा उसका पार्ट क्या है, रेगुलर Working Capital. तो इनिशियल Working Capital यही है कि जब बिजनेस को स्टार्ट करने में जो पैसा लगा उसको हम लोग क्या बोलेंगे, इनिशियल Working Capital. इनिशियल मतलब स्टार्टिंग के स्टेज में जो पैसा लगा उसको हम लोग बोलते हैं इनिशियल Working Capital. और दूसरा क्या है, रेगुलर Working Capital. रेगुलर क्या है भाई, रेस्टोरेंट ओपन किया, एक लाख रुपए लगे, ये हो गया आपका इनिशियल। लेकिन अब इस रेस्टोरेंट को चलाने के लिए भाई मैंने फास्ट फूड को ओपन किया है कि अब डोसा चाहिए, चाउमीन चाहिए, मोमोज चाहिए, अब ये सारी चीज़ें यहाँ पर मिलेगी, तो ये सब कैसे आएगी भाई, उसको चलाने के लिए पैसा लगाना पड़ेगा, तो उसको हम लोग बोलते हैं रेगुलर Working Capital. भाई आप डेली जो है बनाओगे कुछ ना कुछ चीज़ें, भाई अलग-अलग डिशेस बनाओगे, तो अब जो बनाओगे उसके लिए पैसा लगेगा ना। फ्री में तो मोमोज बनेगा नहीं, फ्री में तो चाउमीन चाट बनेगा नहीं, तो आप उसको बनाओगे फिर बेचोगे, तो वो क्या हो गया फिर रेगुलर Working Capital. समझ में आ गई बात? इनिशियल जो आपको लगाना ही पड़ेगा भाई, अगर आप कुछ भी करोगे, आप एक दुकान भी खोलते हो तो एक मेज़ पे रखते हो ना, तो वहाँ पे वो कुछ पैसे लगाने पड़ेंगे, तो इनिशियल हो गया वो। लेकिन उस पर जो लगा के बेचोगे डेली वो क्या है, रेगुलर Working Capital. बिना कोई ऐसा बिजनेस है नहीं मैक्सिमम जिसमें पैसे में स्टार्टिंग में आपको कुछ ना कुछ पैसे लगाने ही पड़ेंगे, ठीक है। समझ गए बेटा, क्लियर है। चलो टेम्प्रोरी Working Capital में आपका आता है सीजनल Working Capital और फिर आता है आपका स्पेशल Working Capital, ठीक है। टेम्प्रोरी Working Capital का मतलब है जो आपको टेम्प्रोरी बेसिस पे पैसों की ज़रूरत होती है, पर हमेशा नहीं होती, कुछ टाइम ऐसे होते हैं जहां पर आपको आ, Working Capital की ज़रूरत होती है। तो नंबर वन पर है seasonal Working Capital. Seasonal Working Capital का मतलब है कि कभी-कभी कुछ ऐसे ओकेजन आ जाते हैं, ओकेजन आ जाता है जहाँ पर आपको पैसों की नीड होती है। जैसे मान लो दिवाली आ गई, होली आ गया, ईद आ गई, है ना, क्रिसमस आ गया। तो आप क्रिसमस में भी देखते हो तो अक्सर बहुत ज़्यादा भीड़ रहती है, बहुत ज़्यादा सामान वगैरह बिकते हैं। दिवाली में देखो हमारे इंडिया में बहुत भीड़ रहती है। तो उस केस में, उस केसेस में क्या होता है भाई, वहाँ पर भाई मेरी दुकान है, मान लो किसी की है, हलवाई की दुकान है, तो वहाँ पर मिठाई की दुकान में क्या होता है, भीड़ लग जाती है ना, तो ज़्यादा उनको मिठाई बनानी पड़ती है। अगर वो एक किलो बनाते तो रोज़ वो पाँच किलो बना रहे दिवाली में, तो वहाँ पर एक्स्ट्रा पैसे की ज़रूरत होगी। तो उसी जो ज़रूरत होती है एक्स्ट्रा पैसों की भाई, उसी को हम लोग बोलते हैं सीजनल Working Capital. नंबर टू पर क्या है, special Working Capital. Special Working Capital का मतलब है कि मान लो कभी अर्थक्वेक हो गया, कुछ ड्रॉबैक्स हो गए, कोविड की सिचुएशन आ गई, तो ऐसे कंडीशन में हमारे पास कुछ पैसों की ज़रूरत होती है भाई वहाँ पर, तो उसी को हम लोग बोलते हैं स्पेशल Working Capital कि ऐसे टाइम पे हमारे पास Working Capital होनी चाहिए ताकि हम लॉस में ना, ना जाने पाएँ, ठीक है। क्लियर है, समझ में आ गया।